सिलाई मशीन का इतिहास काफ़ी पुराना है। काफ़ी समय पहले इसका इन्वेंशन अमेरिका में किया गया था। सिलाई मशीन का आविष्कार अलायस होव ने सन 1846 में किया था। तभी से सिलाई मशीन का और लोगों से रूबरू हुआ और लोग धीरे धीरे कपड़े सिलने के लिए सिलाई मशीन का इस्तेमाल करने लगे। अगर भारत में बात की जाए तो सिलाई मशीन कब आया, तो भारत में 19वीं शताब्दी के लास्ट में सिलाई मशीन आ गया था। 1935 में कोलकाता के एक कारखाने में सिलाई मशीन उषा कंपनी के द्वारा बनाई गई थी और उसमें लगे पुर्जों का मैन्युफैक्चर भारत में ही हुआ था और इन्हीं पुर्जों के माध्यम से सिलाई मशीन तैयार हुई थी। वर्तमान समय में भारत में सिलाई मशीन इतना बनाया जा रहा है कि उसे विदेशों में भी बेचा जा रहा है। यांत्रिक सिलाई मशीन की तुलना में इलेक्ट्रॉनिक सिलाई मशीन को अधिक सुविधाजनक और सुविधा संपन्न बनाया जाता है। ये सिलाई मशीन बिजली से चलती है, जो बहुत ही सरल है। सिलाई मशीनों की वजह से लाखों लोगों को रोजगार मिलता है और दुनिया में तरह तरह की फैशन का ट्रेंड आता है। सिलाई मशीन के आविष्कार के बाद से ही कपड़े बनाने के काम में बहुत तेजी आई है।